हेलो दोस्तों श्वागत है आप सभी लोगों का राजस्तान एकेडमी पर मैं परवेंट सिंग आप सभी लोगों के साथ में इस वीडियो में बात करने वाला हूँ सेकंड ग्रेड मैथ्स के अंतरगत लिमीट टॉपिक के उपर हम बात कर रहे थे और लिमीट के अंतरगत हमने सीका था कि लिमीट कैसे निकाले जाती है तो उसके तीन मैथड मैंने आपको बताये थे कौन सा था पहला पहला मैथड था डारेक्ट पुटिंग मैथड ठीक है और डारेक्ट पुटिंग के बाद में मैंने बताया था factorization या rationalization ठीक है उसके बाद मैं हमारा question था limit x tending to 9 है 3 minus under root x upon 4 minus under root 2x minus 2 ये question मैंने homework में दिया था लेकिन किसी भी student ने इसका जो है answer comment नहीं किया है तो अब मजबूरी में मुझे ही ये question करवाना पड़ रहा है आप लोग नहीं कर रहे हैं तो आप लोगों की गलती है आप लोग खुद फिर इस गलती का जो है भुगदान करेंगे अब मैं ये question करवा रहा हूँ देख लीजेगा कैसे होगा ठीक है तो सबसे पहले इसके अंदर क्या करेंगे आपको दिख रहा है कि under root है तो आपको rationalization करना ही होगा और rationalization के लिए क्या होता है तो आपको पता होगा कि opposite sign का जो है उपर नीचे multiply करते हैं यानि कि आप या तो इसका 4 प्लस under root 2x-2 का multiply करो या इसको हटा दो तो मैं चाहता हूँ ये हटे क्योंकि ये जो है under root में वापस अंदर under root ही रहने वाला है इसलिए ये नहीं हटेगा तो मैं चाहता हूँ ये उपर वाला हटे इसलिए मैं क्या करूंगा 3 plus under root x upon 3 plus under root x ये चीज़ मैंने आपको बताई भी थी कि जो है आप क्या करेंगे कि इसका अगर minus है तो इधर plus का क्योंकि ये और ये मिलके क्या बनेंगे a minus b a plus b जो की होता है a square minus b square ठीक है अब ये तो इसको हटा देगा मैं चाहता हूँ ये भी 7 का 7 हटे तो मैं इसका भी rationalization करूंगा यानि 4 plus under root 2x minus 2 upon 4 plus under root 2x minus 2 ठीक है ये क्या किसको हटा देगा इसको हटा देगा क्योंकि ये और ही हो जाएंगे 9 minus x तो ये ये हट गया और ये उपर बचा रहेगा ये और ये इसको हटा देगे तो ये बचेगा जो उपर है कटापिटी मचा देगे यानि कि 3 का स्क्वेर 9 minus under root x का स्क्वेर x ये बन गया इसके multiply में जो रहेगा उसको as it is लिखेंगे 4 plus under root 2x minus 2 बचे में क्या हो जाएगा 4 minus under root 2x minus 2 है और ये प्लस वाला है तो ये और ये add होगे तो क्या हो जाएगा a square यानि 4 का square 16 minus b square यानि under root 2x minus 2 का square करेंगे जो की कितना हो जाएगा 2x minus 2 समझ में आ गई बात ठीक है तो ये और ये भी small हो गए इसके multiply में रहेगा क्या लेकिन 3 plus under root x ठीक है अब देखिए आगे हम क्या करेंगे इसको करेंगे और simple थोड़ा सा तो ये हो जाएगा 9 minus x गुणा 4 plus under root 2x minus 2 upon में क्या हो जाएगा 16 minus का 2x minus minus plus 2 यानि की 18 minus का 2x ठीक है और into में क्या रहेगा 3 plus under root x ये चलता ही रहेगा अब देखिए आपको एक चीज दिख गई होगी यहां से जैसे ही मैं 2 common लूँगा तो 9 minus x और यहां भी 9 minus x बनेगा जो की कट जाएंगे तो ये आएगा 1 by 2 और multiply में क्या रहेगा ये जो बचा हुआ बाग है ये एजिटीज चलता ही रहेगा ठीक है ये एजिटीज चलता ही रहेगा अब इदर जो है मैं partition कर देता हूँ इसका क्या कर देता हूँ partition ताकि आप लोगों को आदा बाग इदा लिख रहा हूँ ये समझ में आज जाए ठीक है चली अब यहां तक पहुच चुके हैं अब इसके अंदर extending to 9 पूट करके देखो क्या होता है तो जैसे ही आप पूट करोगे direct तो ये बन जाएगा 1 by 2 तो ते जी टी जी रहेगा 4 प्लस अंदर रूट 2 इंटू 9 कितना होगा 18 माइनस 2 अपॉन में 3 प्लस अंदर रूट 9 कितना बन रहा है ये 1 अपॉन 2 multiply 4 प्लस 18 माइनस 2 16 का अंदर रूट 4 अपॉन 3 प्लस अंदर रूट 9 का हो जाएगा 3 ये कितना हो जाएगा 1 अपॉन 2 इंटू 8 अपॉन 6 ये कट गया 4 आ गया 4 से ये हुआ 2 ये हुआ 3 finally इसका अंसर आ जाएगा 2 by 3 कितना आ जाएगा 2 by 3 इसका अंसर आ जाएगा तो समझ में आ गई बात तो rationalization या जो factorization का method है वो हम कैसे use कर सकते हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिया ठीक है आप लोग इस method को आराम से अब जो है कहीं पर भी use करिए आपका अंसर निकलेगा इसके बाद मैं 3rd method मैंने बताया था आपको कौन सा law of love का LOL जिसके अंदर बताया था कि polynomial की अगर power equal हो तो polynomial के जो coefficient है उनका ratio answer होता है अगर जो उपर polynomial दे रखा है उसकी power बड़ी हो तो इसका answer infinite हो जाता है plus minus ठीक है और अगर निचे वाला जो polynomial है उसकी power ज़ादा है तो इसका answer हो जाता है 0 जिसका मैंने आपके सामने example भी रखे थे आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्या दोस्तो तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं limits using binomial theorem यानि की आप limit find out करेंगे लेकिन किसके माद्यम से binomial theorem को use करके ठीक है तो ये है fourth method limits यूजिंग बाइनोमियल ठीक है क्या यूज़ कर रहे हैं binomial theorem को यूज़ करके हम limit find out करेंगे इसके लिए हमें कुछ चीज़े याद रखनी पड़ेगी जो मैं आपके सामने लिखवा रहा हूँ कि 1 प्लस x की power में अगर n है तो आप लिखेंगे एन सी जिरो प्लस एन सी वन एक्स प्लस एन सी टू एक्स स्क्वेर प्लस एन सी थ्री एक्स क्यूब और ये कहां तक चलेगा तो ये चलता है एन सी एन एक्स की power n तक ठीक है n जो है वो एक natural number है यानि 1,2,3,4,5,6 और x जो है वो एक real number है ठीक है चलिए आगे दूसरा formula आपको याद रखना है इसी का है यानि 1 प्लस x की power n को ही हम क्या और लिख सकते हैं तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं 1 प्लस n x प्लस n इंटू n-1 अपॉन में 2 फैक्टोरियल x की power 2 प्लस n इंटू n-1 इंटू n-2 अपॉन में 3 फैक्टोरियल और x की power 3 प्लस ये चलता रहेगा infinite terms तक कहां तक? infinite terms तक समझ में आ गई बात यानि 1 प्लस x की power n को आप ये भी लिख सकते हैं और ये ही जो है आप पढ़ेंगे जब permutation, combination और binomial तब आपको समझ आएगा कि ये जो nc0 इसको 1 लिख सकते हैं nc1 x को हम nx लिख सकते हैं nc2 x square का मतलब है nc2 का मतलब होता है n into n-1 upon me 2 factorial ठीक है ये कैसे आता है? वो हम वहाँ पढ़ेंगे अभी केवल आपको याद रखना है थर्ड formula आपको याद रखना है limit extending to a है क्या है? limit extending to a है और function अगर ऐसा दे रखा हो x की power n minus a की power n upon x minus a अगर ऐसा function दे रखा है और limit tending to a है तो इसका answer जो होता है वो fix formula है n a n की power minus 1 ठीक है? क्या होता है? n into a की power n minus 1 ये बात आपको याद रखनी है ये formula हमारा कई जगे पर कई जगे पर जो है हमारे काम आने वाला है समझ में आ गई बात अब हम इस formula और इस concept से base एक दो question करेंगे ताकि आप लोगों को समझ आए कि कैसे ये concept हम use कर सकते हैं ठीक है? चलिए तो अब हम करेंगे आगे question आप लिखिएगा question first question first है limit extending to है आपके 1 और x की power में है p minus 1 upon में है x की power में q minus 1 ठीक है? x की power p minus 1 और x की power q minus 1 तो इसकी आपको limit find out करके बतानी है आपको पिछे ही देखो सबसे पहले क्या लिखवाया x की power n minus a की power n upon x की minus a अगर ऐसा formula बन रहा हो तो answer ये होता है ये हमें पता है अब हमें यहाँ x की power p minus 1 upon x की power q minus 1 दीख रहा है क्या इसको मैं ऐसा बना सकता हूँ limit x tending to 1 x की power p minus 1 upon मैं x minus 1 upon x की power q minus 1 upon x minus 1 अरे भाई देखो ये और ये कटेगा तो वापस से ये ही बन रहा है तो मैं इसको ये भी तो लिख सकता हूँ लिख सकता हूँ ठीक है अब जब मैंने आपको basic fundamental theorem लिखवाई थी limit की तब आपको बताया था कि अगर limit of fx upon मैं limit of gx लिखा हुआ हो तो आप उसको अलग-अलग कर सकते हैं तो क्या मैं इसको fx मानू और इस function को मैं gx मान सकता हूँ मैं इन दोनों की अलग-अलग limit निकाल लूँगा फिर l जो भी हम मान रहे इसकी limit आएगी वो ही ratio तो answer होगा तो आपको दिख गया क्या यह यही नहीं दे रखा limit extending to a xc power n minus a की power n a क्या है 1 है इदर भी 1 है इदर भी 1 है अब 1 की power p लगाने से भी क्या फरक पड़ेगा 1 ही आएगा यह अब answer क्या देगा यह यह answer देगा n into यानि p into a कितना है 1 1 की power में n यानि की p minus 1 अब बताओ 1 की power कुछ भी हो answer तो हमेशा 1 ही आता है तो यह बन गया p ऐसे ही मैं limit निकाल लूँगा किसकी x की power q minus 1 upon x minus 1 अब यहां क्या होगा अरे यह देखो इदर वापस से q लगा दो क्या फरक पड़ता है और यह भी वही formula क्या q into 1 की power q minus 1 यह क्या हो गया q यह दोनों क्या है divide में ही तो है तो ultimately यह function जो है हमारा इसकी limit क्या हो जाएगी p upon q यही हमारे इसका answer है समझ में आ गई बात तो कैसे हमने यह formula use करके जो है ऐसे function की एक limit निकालना सीख लिया समझ में आ गई है बात कैसे करते हैं तो बिल्कुल दोस्तों आपको ऐसे ही जो है आगे भी question आने वाले हैं तो डरना नहीं है कि कोई नया आपको concept पूछा जाता है नहीं ऐसे ही question पूछे जाएंगे ठीक है चलिए एक और question करते हैं हम क्या लिखेंगे x समझ में आ गई बात इसको करना है swallow अगर इसकी limit पूछ रहा है आप direct 0 पूट करो क्या आएगा 1 प्लस 0 1 माइनस 0 यानि 1 1 माइनस 1 0 अपन 0 फॉर्म बन रही है तो 0 अपन 0 फॉर्म है तो हमें अलग तरीके से निकालनी पड़ेगी यानि direct तो पूट नहीं कर सकते अब इसमें हम देखेंगे कि हम क्या कर सकते हैं इसमें सबसे पहले देखो direct तो पूट नहीं कर सकते rationalization और factorization करनी सकते यह qbic है तो बहुत जादा lengthy होता जाएगा यह तो से हम नहीं देख रहा है फिर लो एल law of love लगा सकते हैं क्या नहीं law of love का से लगेगा polynomial है यह नहीं दोनो ठीक उसके मलब polynomial है है लेकिन अलग अलग polynomial है यह तो इसका बन नहीं सकता है फिर और आगे देखो तो आगे दे रखा है आपके कौन सा method अरे binomial वाला तो जी हाँ आप यहाँ यूज करेंगे binomial का concept और कैसे वो देखिए limit x tending to 0 और यह क्या लिखा है 1 प्लस x की पावर 1 बाई 3 तो है भाई cube root का मतलब ठीक और यह क्या लिखा है 1 माइनस x की पावर में 1 बाई 3 अप उन मैं क्या लिखा है x यही लिखा है अब देखो यहाँ क्या यूज करोगे अरे जो concept अभी just पिछे बताया बिटा यह देख इधर देख इधर देख इधर देख यह देख 1 प्लस x की पावर n तो इन दोनों में से कोई भी एक formula यूज कर सकते है अरे ये तो क्यू करूँ मैं भाई ऐसा जब मेरे पास मैं सा permutation वाला ऐसा कोई चीजी नहीं दे रखी है मैं यूज करूँगा ये वाला और ये क्या कहता है 1 प्लस nx प्लस n into n-1 upon 2 factorial x square ये लिखू तो चलो बेटा लिखो इदर 1 प्लस x पावर 1 बाई कितना है 3 यानि कि क्या हो जाएगा 1 प्लस nx nx यानि कि 1 बाई 3 गुणा x प्लस क्या होगा आगे अरे ये देखो आगे क्या आएगा n into n-1 तो n तो कितना है 1 बाई 3 गुणा n-1 यानि 1 बाई 3 माईनस 1 upon में 2 factorial और x square ठीक है और ये ऐसे ही चलता रहेगा ये हो गया bracket में बंद minus अब इसको लिखेंगे तो 1 माईनस x कि पावर 1 बाई 3 है तो क्या हुआ अरे सीदी सी बात है बीच में plus sign माल लो और ये minus का x माल लो तो इसमें क्या होगा जहां जहाँ x आ रहा है वह minus x उज़ करो यानि कि 1 minus 1 by 3 x यानि minus n x हो जाएगा x square है तो वो तो plus ही होगा तो ये plus हो जाएगा वो ही आएगा 1 by 3 multiply 1 by 3 minus 1 upon में 2 factorial into x square ठीक है और ये आगे देगा negative तो ये positive negative ऐसे ही चलता रहेगा ठीक निच्चे जो है आपके x बना हुआ है वो x रहेगा ही रहेगा अब इसमें आपको एक tue-sht दिखरा होगा कैसा tue-sht सर देखो बैट्टा tue-sht कैसा है देखो 1-1 क्या टाटा 1 by 3x और इदर प्लस का 1 by 3x यानि बचेगा ठीक है बचा लो बेटे को प्लस का x square में ये coefficient इदर आ जाएगा minus plus minus में तो ये टाइ-टाइ फिस समझ में आगई बात ऐसे ही आगे जो terms है वो कटेंगे सब समझ में आगई बात आपके पास जो बचेगा केवल क्या बचेगा तो आपके पास बचेगा 1 by 3x और इदर से minus minus plus 1 by 3x upon में x ये क्या हो जाएगा आगे solve हो करके ये हो जाएगा limit x tending to 0 और ये बन गया 2x upon में 3x कैसे इसको इसको जोड़ोगे 2x upon 3 आएगा 3 निचे आजाएगा 3x हो जाएगा तो ये बन गया अब x से x tie tie face जैसे ही x से x tie tie face हुआ यहां कहीं भी x बचा क्या नहीं क्या बचा केवल 2 upon 3 तो जो 2 upon 3 है ये ही तो limit हो गई समझ में आ गई के अरे बेटा समझ में आयो के नहीं अरे आयो के नहीं आ गई हो समझ में ठीक है आ गई हो समझ में तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब ये तो समझ में आ चुका है तो आगे के कोशन करते हैं चलिए next करते हैं कौन सा तो next आ जाएगा आपके question ही एक और हम कर लेते हैं ताकि आप लोगों के और doubt clear हो जाएगा और ये question मैं ले रहा हूँ आपके लिए बहुत ही बैतरीन question है limit extending to 2 ठीक है x की power n plus 1 minus 2 की power n plus 1 upon में x minus 2 equal to इसने बोला 80 then find n ठीक है इसने बोला है कि limit x tending to 2 है और x की power n plus 1 minus 2 की power x plus n plus 1 upon x minus 2 है तो आप ये बताइए कि equal 80 है तो n की value क्या होगी ये पूच रहा है ठीक है कैसे करेंगे अरे कैसे करेंगे जैसे की अभी जर्ष्ट बताया गया है क्या बताया है मैंने आपको अभी जब भी x की देखो जब भी आपके पास लिमीट x टेंडिंग टू a x की पावर n माइनस a की पावर n अपॉन x माइनस a फॉर्म दिखे तो आंसर होता है n इंटू a की पावर n माइनस 1 तो ये ही हमारा आंसर होगा अब n कितना है लेकिन यहाँ n प्लस 1 है तो n प्लस 1 गुणा a a कितना है यहाँ अरे जिसके टेंडिंग टू लिमीट हो यानि की 2 और n कितना था n प्लस 1 माइनस 1 इक्वल टू में हो गया 80 इधर आपको सामने ही दिख रहा है भाई प्लस का 1 माइनस का 1 टाय टाय फिस यह बन गया n प्लस 1 गुणा 2 की पावर n बराबर में 80 बन गया अब इसको करेंगे solve इसको solve करने के लिए आपके पास में अलग-अलग मेधर है आप या तो इसको क्या करेंगे अब 80 को ऐसे तोड़ेंगे कि यह 2 की पावर n के रूप में बने तो इसको आप जो है ऐसे factorize करिए कि यह बन जाए तो यह factorize कैसे करें तो आप इसमें देखिए कि 80 कब कब आता है तो देखो या तो आप 80 इंटू 1 लिखें तो 80 इंटू 1 लिखने का कोई sense नहीं है ठीक है फिर आप 2 इंटू क्या लिख सकते है अरे 2 इंटू क्या लिख सकते है 40 लिख सकते है 42 की पावर में भी आ सकता है क्या नहीं आ सकता ऐसे आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा तो आप जब आगे जाएंगे तो 5 इंटू 16 लिख सकते है और ये n प्लस 1 इंटू 2 की पावर n वैसे आपको तो n की value objective में दे रखी होगी तो 4 में से आप चेक कर लेना जल्दी जिसमें आ जाए वो answer ठीक है अब देखो क्या बना n प्लस 1 इक्वल 2 में 5 और 2 की पावर n बराबर 16 तो यहां से इसपस्ट हो गया n इक्वल 2 फोर होगा और यहां से भी n इक्वल 2 फोर आया इसका मतलब n बराबर जो है 4 ही हमारा right answer है समझ में आ गई बात तो यह था binomial theorem को आप use करके कैसे limit निकालेंगे यह वाला concept समझ में आ गई बात ठीक है चलिए अब मैं आपको जो है नए concept की और लेकर के बढ़ रहा हूँ और वो next concept है infinite की power 0 या 0 की power 0 ऐसी indeterminate form बन जाए तो आप एक जो है fix method है वो use कर सकते हो चलिए अब आप लिखेंगे क्या यह next type है फिप्त type और वो कहता है कि अगर infinite की power 0 and 0 की power 0 indeterminate form बन जाए indeterminate form ठीक है यानि infinite की power 0 या 0 की power 0 किसी function में आप direct value put करते हो और ऐसी indeterminate form बन रही हो साथ मैंसे यह दो अगर बन रही है तो आप इसका answer अंसर फिक्स तरीके से लिख सकते है कैसे देखिए limit x जाएगा अगर अगर अ बराबर एक हो जाए मतलब अ जो है 0 से लेकर क्या 0 से लेकर के अगर 1 के बीच हो 0 से लेकर के क्या हो दोस्तो 1 के बीच तो answer होता है 0 अगर 1 ही हो तो 1 answer होता है और अगर 1 से बड़ा है तो answer होता है infinite ठीक है ऐसे ही इसका दूसरा case हो सकता है कि limit x tending to minus infinite हो तब क्या होगा इस function की answer तो तब इसके answer यही होएंगे क्या 0 कब जब a greater than 1 हो ठीक है और infinite कब जब 0 से ले करके 1 के बीच में हो और 1 ही रहेगा कब जब a बराबर 1 हो जाए केवल इन दो में interchange होता है ठीक है अब यह कैसे काम आती है वो देखना आप तो बहुत ही खतरनाक खतरनाक कोशन को यह एक second में solve करवा देता है यह method देखना हम करते हैं इसका अब question तो question से आपको समझ आएगा question है हमारा limit x tending to infinity दे रखा है और आपके पास में है 2 की power x plus 3 की power x plus 5 की power x की power है 1 by x put करो इसमें यह पूरा infinite 1 upon infinite 0 होता है या इपाइनाइट की power 0 है अब इसमें क्या कर सकते हो उसको आप डारेक्ट लिक सकते हो कैसे देखो limit extending to plus infinity ही है ठीक इसमें आप जो है देखो जब भी ऐसा question दे रखा हो तो आप क्या करोगे कि जो भी संक्या आपको दीखे अच्ची चाहे आप जो है देखो वैसे आप मैं जो यूज़ करता हूँ आपका answer कभी गलत नहीं होगा मैं जो trick उज़ करता हूँ वो ही मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपके पास infinite है positive के अंदर तो आप largest number largest number यानि कि दो तीन पांच इन सब में ऐसी ही power में जो सबसे बड़ा number हो वो लेंगे तो सबसे बड़ा क्या है 2, 3 या 5 तो 5 है तो आप लोगे common क्या 5 को ले लोगे common 5 common लेते ही क्या बन जाएगा ये बन जाएगा 2 upon 5 की power x ठीक है ये बन जाएगा 3 upon 5 की power x इधर 5 x ले चुके हैं हम common तो ये बन जाएगा 1 और इसकी power रहेगी 1 by x ठीक है अब इसके अंदर आप infinite पूच करो पूट करो रहे देखो x की power infinite 2 upon 5 की power infinite क्या होगा 0 3 upon 5 की power infinite 0 ठीक है तो ये क्या होगा ये देखो अब बन जाएगा 0 plus 0 plus 1 और इस पूरे की power 1 upon infinite यानि 0 ठीक है तो ये क्या हो गया 5 और यही हमारा answer है समझ में आ गई बात तो कैसे limit आपको समझ में आ चुका होगा ठीक है ये form fix है अगर ये दो form बन रही है तो आपको क्या करना है ऐसे ही करना पड़ेगा आपका ये जो है already मतलब एक तरह से कह सकते हो ये trick type का या fix method है कि ऐसा कोशन बन रहा है तो आप ऐसे करेंगे तो आपका answer जो है जल्दी से जल्दी आ जाएगा समझ में आ गई बात ठीक है चलिए अब बढ़ते हैं आगे तो next हमारा जो है concept वो है इसी का एक और कोशन और वो कोशन है आप निखेंगे कोशन limit अगर x टेंडिंग टू माइनस इंफाइनाइट ओ और ये आपको पता है ना ये 0 कैसे आया है अरे इधर देख लो ये 0 इसलिए आया क्योंकि 0 और 1 के बीच अगर a हो ये a की power x फॉम ही तो बनी है देखो भाई a की power a इसको मान सकते है और ये a जो है 0 और 1 के बीच है हाँ इसलिए इसका अंसर 0 आया है ठीक है ऐसा मैं समझना कि ये 2 by 5 की power infinite होता ना नहीं ये बन गया a की power x और ये 0 और 1 के बीच है इसलिए ये हो गया 0 इसलिए तो मैंने का कि आपको ये देखना है कि हम largest number को common क्यों लिया है क्योंकि यहाँ बनाना है 0 से लेकर 1 के बीच में और वो कब बन सकता है जब आप बड़े से बड़ा number common ले लो और divide में जब बड़े से बड़ा number आएगा तो वो 1 से छोटा हो जाएगा ठीक अब आपको दे दिया एक question क्या तो वो है इस type का मैं यह लिक रहाँ minus infinite limit tending to है minus infinite और function है 2 की power x plus 3 की power x plus 4 x plus 8 sorry 8 नहीं आप ले लेंगे 11 x समझ में आ गई बात और power है 1 by x इसको करेंगे solve इसको अगर हमें solve करना है तो हम क्या करेंगे limit x tending to क्या है minus infinite और minus infinite के case में 0 से लेकर 1 के बीच अगर हो तब तो यह infinite answer देता है तो इसका मतलब क्या हुआ हम यहां largest number common लेंगे क्या नहीं यहां जब भी आपको minus infinite limit है तो आप जो है minimum number होगा वो लेंगे यानि चोटे से चोटा number तो 2, 3, 4, 11 में सबसे चोटा कौन है 2 तो आप ले लो common 2 x तो 2 की power x जैसे ही common लिया तो यह बन जाएगा 1 यह बन जाएगा 3 upon 2 की power x प्लस 4 upon 2 की power x प्लस 11 upon 2 की power x और इस पूरे की power में क्या चल रहा है 1 by x समझ में आ गई बात अब देखो इसमें क्या होगा 2 agt चलेगा 1 agt चलेगा आपको पता है जब limit limit tending to क्या हो minus infinite तो जैसे ही a 1 से बढ़ा हो जाएगा वो answer देगा 0 तो देखो 3 upon 2 1.5 की power infinite यानि 0 प्लस 2 की power 4 से कटेगा तो 2 आएगा और 2 1 से बढ़ा है यानि ये भी 0 11 upon 2 यानि ये तो 5.5 आएगा यानि की एक से बढ़ा है तो ये भी आएगा 0 और 1 upon infinite होता है 0 ये पूरा हो गया 1 तो answer क्या आगया 2 अब आपको यहां क्या याद रखना है कि जब भी आपका infinite की power 0 या 0 की power 0 indeterminate form बन रही है और SC series में ही ये कोसन आता है हमेशा इसका fix है कि इसके लिए ऐसा ही कोसन आपको दिया जाएगा ठीक है तो आप यहां क्या याद रखेंगे कि जब SC series दे रखी हो अगर minus infinite है तो जो minimum number है वो ही answer होगा और अगर plus infinite की limit है तो आपका जो largest number है वो direct answer हो जाएगा आपको पूरा ऐसे solve करने नहीं बैटना है ये tricks है ये क्या है tricks है जो आपको याद रखनी है ठीक है चलिए दोस्तो मिलेंगे हम अगली class में आप देखो मैं ऐसे trick के लिए अलग-अलग question करवा हूँ ये कोई माईने नहीं रखता है मैंने आपको trick exam के अंदर direct क्या use करनी है वो बता रहा हूँ आपको अब इसके लिए मैं छोटे-छोटे video बनाओ या जो है हमारे views बढ़ते है उसी से हमें motivation मिलता है उसी से हमें ये कारे करने को और भी जो है उत्चुकता रहती है excited रहते है कि हाँ कल मुझे exact 9 बजे class लेनी है कल मुझे 9 बजे class upload करनी है ठीक है दोस्तों चलिए मिलेंगे अगली class में